मकर रासी आज का रासी फल यानी की 20 दिशंबर का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आप शभी का बहुत बहुत स्वागत है धनू मकर एस्पेशल में तो आईए आज का वीडियो सुरू करते हैं और जानते हैं आपके आज के दिन के बारे में दोस्तों वीडियो को आप एसकीप कहें भी न करें क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपके लिए आज का उपाई भी है जिस उपाई को फॉलो करके आप दिन को बेहतर बना सकते हो तो पहले हम आज के पंचांग को देख लेते हैं आज के थी है नब में नक्षत्र है हस्त पक्ष है क्रिशन पक्ष और दिन है सुक्रबार आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है शात बज़ के आठ मिनट में और सुर्यास्थ है पांच अठाइस में चंद्रोदे है अगले दिन एक बाबन में और चंद्रास्थ है एक बीस में आज का दिन है कुल मिलाकर दस घंटे 19 मिनट 21 सेकेंड का और अभी महिना है पॉस आज आपके लिए सुह समय है 11.59 से 12.49 के बीच में और अशुखकाल है 9.12 से 9.54 के बीच में और दुबारा है 12.49 से 1.20 के बीच में और रहुकाल सुरू होता है 11.01 के एक मिनट से 12.18 मिनट तक और फिर दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आपके आज के दिन के बारे में दोस्तों सबसे पहला है आपका बैबाहिक जीबन जो की आज आपके लिए शामानने तोर पे सहीर हैगा या बेहतर हैगा आज के दिन बैवाहिक जीवन में आप कुछ बदलाब देखेंगे और वो बदलाब आपके लिए काफी ज़्यादा बेहतर हेगा आपके रिस्तों को वो मजबूत करने में आपका बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने वाला है अपने जीवन साथी का एहमियत आज आप समझेंगे आपके लाइफ में उनका क्या वेल्यू है ये आज आज आप समझने वाले हैं इसके बाद बारी आता है बेवशाई के लिहाद से दिन आपका शामार्ण है ना बहुत ज़्यादा बेहतर है ना ज़्यादा खराब है आज कारे छेतर में आपके सामने कुछ नई चुनोतिया आएंगी और उन चुनोतियों में आप आज उलजे हुए रहने वाले हैं लेकिन चिंता न करें अगर आप रिस्रम करते हैं मेहनत करते हैं तो उन चुनोतियों का सामना आप कर पाएंगे और उन चुनोतियों से आप जीत भी जाएंगे चूंकि ग्रह आपके पक्ष में है वो आपको बाधाएं नहीं देगा दिन आपका बहतर बनाएगा इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध तो प्रेम संबंध के लिहाद से दिन आज का काफी ज़्यादा बहतर रहेगा शानदार रहने वाला है अगर आपके प्रेमी को या आपके प्रेमिका को आपके प्रेम शंबंध से आप से कुछ सिकायते होंगी तो आज अगर आप चाहेंगे तो उन सिकायतों का शामना आप करेंगे और उन सिकायतों को आज आप गाइब कर सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको उन सिकायतों पर अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इस वीडियो को आप लाइक कर दें शाथ में इस चनल को आप सब्सक्राइब कर दें घंटे को ओल पे आउन कर दें और वीडियो को आप हर जगर सेयर कर दें फैला दें ताकि आपके साथ साथ आपके सके संबंधी भी इस वीडियो का फाइदा उठा सकें अब है आपका श्वास्त तो श्वास्त के लिहाद से दिन आपका शामानने है आज अगर आप चाहते हैं आपका सिहत बढ़ियां रहे आपको दिक्कते न आए तो आज आप कुछ दूर पैदल चलें एकसरसाइज करें व कामकाज में आप धन लगाएंगे भी और आप धन बचाएंगे भी आज आप धन का महत्तु समझने वाले हैं और पैसे का मिस्यूज आज आप नहीं करेंगे जो आपके लिए अच्छा है और ये आपके धन संपत्ती को और मजबूत करने वाला है इसके बाद है आपका पार पारिवारिक जीवन मित्रों काम के शाथ साथ काम तो होते ही रहेगा लेकिन काम के साथ साथ आप परिवार वालों को भी आज समय दें और अगर मौका मिले तो रात का खाना डिनर आप उनके स्टाथ करें ये आपके पारिवारिक जीवन के लिए बेहतर रहेगा बाधाएं आ आपको नहीं आएगी तो अब जानते हैं आपके आज के विपाई के बारे में आज आप गंगा जल या किसी तिर्थ अस्थान के जल को टीन के डिब्बे में डाल कर घर में रखें इससे आपका दिन बेहतर होगा और ये बाधाएं आप से दूर हो जाएगी आपका दिन हर हर महादेव जय महाकाल भारत माता की जय हो विस्वका कल्यान हो गौ माता की जय हो जय सी आराम